हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? तो आपने थंबनेल देख लिया, टाइटल पढ़ लिया होगा और आपको पता लग गया कि ये वीडियो होने वाला है जापान ट्रैवल या टूरिस्ट वीज़ा के लिए। तो रिसेंटली मेरा फिफ्टीन डेज़ का single entry sticker visa grant हुआ है जापान की ओर से। मैं थंबनेल में लगा दूंगा, तो आप पहले स्टिकर वीज़ा देख लो। तो इस वीडियो में हम पूरा आज डिस्कस करेंगे कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट तैयार करने हैं, अपॉइंटमेंट लेना है, क्या करना है, क्या फीस स्ट्रक्चर वगैरह है। तो देखो, अभी जापान का जो वीज़ा है काफ़ी इजी हो गया, स्मूथ प्रोसेस है। और रिसेंटली अभी जापान ने क्या है, ई वीज़ा भी स्टार्ट कर दिया इंडियंस के लिए। अभी आपके पास में दोनों ऑप्शंस हैं, आप स्टिकर वीज़ा ले सकते हैं या ई वीज़ा ले सकते हैं। अगर आप ई वीज़ा लेते हैं तो आपको फिर एक बारकोड मिलेगा, वो ऐप से आपको बारकोड को वेरीफाई करवाना पड़ेगा इमिग्रेशन काउंटर पर। और स्टिकर वीज़ा जो नॉर्मल है, स्टिकर वीज़ा है। तो मैंने ऑप्ट किया था स्टिकर वीज़ा, तो आप ये देख लीजिए स्टिकर वीज़ा मैं यहाँ लगा दूँगा। तो एज़ यूजुअल मैं वही वीडियो बनाता हूँ जहाँ मेरा वीज़ा ग्रांट हुआ है या जहाँ मैंने अपना वीज़ा लगवाया है। तो ये वीज़ा भी मैंने अपना लगवाया, तो इसके लिए अब इस वीडियो में पूरा बात करेंगे। तो इंडिया के अंदर अभी जो जापान का वीज़ा वीएफएस के थ्रू लग रहा है, और जैसे कि पता है कि वीएफएस जोन वाइज काम करता है। तो जो दिल्ली रीजन है उसमें काफ़ी स्टेट्स उन्होंने ऐड किए हुए हैं। तो अब वीएफएस का भी जोन वाइज अलग-अलग रूल है। तो मैं इस वीडियो में सिर्फ दिल्ली जोन के लिए बात कर रहा हूँ। जैसे कि अहमदाबाद है या उधर बेंगलोर साइड में है, वहाँ आपको सबमिट कराने के लिए अपॉइंटमेंट जरूरत नहीं पड़ती है, वॉक इन कर सकते हैं। लेकिन दिल्ली जो जोन है उसमें आपको अगर वीएफएस में एप्लीकेशन सबमिट करवानी है तो आपको पहले एक अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ेगा। आज के डेट अगस्त ट्वेंटी फोर है आज। तो आज के डेट में जो जापान का वेटिंग टाइम, मतलब जो आपको अपॉइंटमेंट टाइम मिल रहा है वो तकरीबन पंद्रह से अठारह बीस दिन का बाद का मिल रहा है। तो आप अपना उस हिसाब से ही प्लान तैयार करना। दूसरा, जो जापानीज़ हैं वो टाइम को लेके बहुत बाउंड है। तो जिस दिन आपकी एप्लीकेशन सबमिट होती है उसके नेक्स्ट डे से आप काउंट अपना मतलब जो है डेज़ काउंट करना शुरू कीजिए। तो इनका five to seven working days इनका एक प्रोसेस उन्होंने टाइम फिक्स किया हुआ है। तो आप ये समझ लीजिए मोटा मोटी दस दिन आपको लगते हैं कि बीच में जनरली एक सैटरडे संडे आ जाता है तो वो छुट्टी काउंट होती है। और मेरा भी एग्जैक्ट दस दिन, मतलब एग्जैक्ट पाँच वर्किंग डे बाद में मेरा जो पासपोर्ट था वो डिस्पैच हो चुका था और नौवें दिन मेरे हाथ में वीज़ा लग के आ चुका था।
तो देखो, सबसे पहले आपको वी एफ़ एस पे अपॉइंटमेंट बुक करनी है। अपॉइंटमेंट का कोई चार्ज नहीं है, अपॉइंटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपॉइंटमेंट ले लीजिए आप। अपॉइंटमेंट लेने के बाद में अब आपको अपनी जो चेकलिस्ट है वो रेडी करनी है। सेम हर वीज़ा के लिए जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो है आपका valid visa with at least six to one year validity. अगर आप स्टिकर वीज़ा के लिए जा रहे हैं तो आपके पास में दो पेजेस खाली होने चाहिए, क्योंकि एक पेज पे स्टिकर लगेगा, दूसरे पेज पे स्टैंपिंग होंगी। और अगर ई वीज़ा है तो भी आपको एटलीस्ट एक पेज तो आपको चाहिए चाहिए, ठीक है। अब आप अपॉइंटमेंट ले लिया, आपके पास में पासपोर्ट रेडी है। इसका आपको एक वाइट बैकग्राउंड के अंदर 3.5 बाई 3.5 mm की एक फ़ोटो आपको क्लिक करवानी है। दो फ़ोटो लगेगी। White background 80% face visible हो और गुड जो लिखा है गुड क्वालिटी ऑफ पेपर, ऐसा नहीं आप नॉर्मल पेपर में इसको करवा लें, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। ये हो गया। तीसरा आपको इसमें लगेगा सिक्स मंथ्स का बैंक स्टेटमेंट, जो हर पेज पे स्टैम्प और साइन होना चाहिए बैंक ऑफिशियल के द्वारा। तो सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट रख लीजिए। करंट अकाउंट है तो करंट अकाउंट का स्टेटमेंट भी आप स्टैम्प और साइन करवा के सिक्स मंथ्स का रख लीजिए। टू इयर्स की आईटीआर आपको लेके जानी है। अच्छा, अब कई बार जनरली लोगों का क्वेश्चन होता है कि यार कितना बैंक बैलेंस रखें। यार देखो, ये ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपके पास खाते में दस लाख रुपए हैं या बीस लाख रुपए हैं तो आपको वीज़ा मिल ही जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल पे, आपकी एप्लीकेशन जो एक फ़ाइल प्रॉपर हुई है उस पर। जनरली अगर बात करें जापान, क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव कंट्री है, इसके लिए अगर खाते में, अगर अकाउंट में तीन से चार लाख रुपए हैं तो सफिशिएंट मानते हैं उसको। मेरे केस में पाँच लाख अप्रोक्स मेरा सेविंग अकाउंट में था और तीन साढ़े तीन लाख मेरे करंट अकाउंट में था। दो साल की आईटीआर हो गई मेरी, आईटीआर दोनों साल की आईटीआर मेरी टैक्स पेड है। इसके अलावा फिर मैंने हालांकि अपने म्यूचुअल फंड्स वगैरह के पेपर्स भी लगाए थे, लेकिन ये जापान के जो जो वीएफएस है, जो जापान का वीज़ा देखता है, वो बहुत स्ट्रिक्ट है, बहुत पर्टिकुलर है डॉक्यूमेंट्स के बारे में। उन्होंने सारे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट थे <clears throat> सॉरी, वो मुझे वापस कर दिए। जैसे कि मैंने एलआईसी, अपने म्यूचुअल फंड्स, अपने जो शेयर होल्डिंग्स हैं वो वो उन्होंने मुझे सब कुछ वापस दे दिया। उन्होंने सिर्फ मेरे से मेरे बैंक अकाउंट, सेविंग और करंट, इसके अलावा बाद में मेरी दो दो साल की आईटीआर, इसके अलावा उन्होंने मेरे से कुछ भी नहीं लिया, ठीक है। आपके पासपोर्ट का फ्रंट और बैक का कॉपी, आपके पुराने सारे पासपोर्ट जाएंगे इसके अंदर, और हाँ, ट्रेवल आइटन जो ट्रेवल itinerary है कंपलसरी है, तो एक थोड़ी सी डिटेल वाइज ट्रेवल itinerary बनाना आप, जिसमें आपने डे टू डे बताया हो, और अगर हो सके तो आप जो वहाँ के मेन अट्रैक्शंस हैं उनकी एक छोटी फ़ोटो भी आप, मतलब एक पिक्चर भी आप उसमें लगा दीजिए, तो थोड़ा सा लगता है कि नहीं ये बंदा यार थोड़ा सा देखने लग, देखने में सीरियस है। ट्रेवल itinerary हो गई। इसके बाद में कवरिंग लेटर सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कवरिंग लेटर, क्योंकि काउंसलेट को कवरिंग लेटर ही आपको डिस्क्राइब करता है। काउंसलर होता है वो आपको फिजिकली नहीं देख पाता, वो आपको जज करता है आपके कवरिंग लेटर के हिसाब से। तो कवरिंग लेटर आप एक अच्छा सा बनाओ। अगर आपको कवरिंग लेटर में कोई इशू हो तो मुझे बोल देना, मैं आपको कवरिंग लेटर और itinerary दे दूँगा। ऑफकोर्स थोड़ा सा मैं इसके लिए चार्ज करूँगा, लेकिन वो नॉमिनल चार्जेस हैं, कोई इशू नहीं है उसमें। इसके बाद में आपको लगेगी आपकी राउंड टिकट। आप डमी भी लगा सकते हैं, होल्ड भी लगा सकते हैं, कंफर्म लगा सकते हैं, वो आप पे है। आपकी सारे जो आपका पूरा एंटायर ट्रिप है उसकी होटल बुकिंग्स अगेन आप बुकिंग डॉट कॉम से करवा सकते हैं, या ये आप काम मेरे थ्रू भी करवा सकते हैं। ये हो गया। इसके बाद ऐसा जब उसमें कुछ और नहीं चाहिए। वीज़ा फॉर्म आपको भरना है बहुत क्लियरली। हालांकि अब जो वीज़ा फॉर्म जो आ रहे हैं वो पीडीएफ में आ रहे हैं, तो आप ऑनलाइन उसको फिल करके आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। I T R हो गई। इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट आपको ले जाने की ज़रूरत नहीं है। साथ जाएंगे तो आप अपना जो अपॉइंटमेंट का स्लिप है वो आप साथ लेके जाइए। बहुत कम डॉक्यूमेंट है, पर्टिकुलर ही डॉक्यूमेंट वो लेंगे, एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट कुछ भी लेने वाले नहीं हैं। इसके अलावा जो अब इसकी बात करते हैं फ़ीस की, तो मेरे ख्याल से ये अभी सभी कंट्री में सबसे सस्ता वीज़ा जापान ही दे रहा है। इसकी फ़ीस मात्र पाँच सौ रुपये है। वी एफ एस का चार्ज एट हंड्रेड है और कोरियर का शायद साढ़े पाँच सौ, तो साढ़े अठारह सौ रुपये में आपको ये एक पावरफुल कंट्री का वीज़ा मिल जाता है। जब आप फॉर्म भरने लगेंगे ना तो वहाँ कई सारे ऑप्शन आएंगे वीज़ा को लेके, तो आप उसमें ऑप्शन चूज़ कर लेना कि आपको स्टिकर वीज़ा चाहिए या आपको ई वीज़ा चाहिए। हालांकि मैंने ई वीज़ा ऑप्ट किया था, लेकिन मुझे स्टिकर वीज़ा उन्होंने दिया है। अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री पुराने कुछ स्ट्रॉन्ग है तो आपको वीज़ा मिलने के चांसेस बहुत अच्छे हो जाते हैं। जैसे कि मेरे पास में वैलिड कनाडा वीज़ा है और भी आ, मतलब मेरे पास दूसरे वीज़ा है, तो मुझे वीज़ा एग्जैक्ट पाँच दिन में मिल गया था। ये है। अच्छा, अब क्या है कि अगर जैसे आपने वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करवा दिया वी एफ एस के अंदर, आपको ट्रैकिंग आईडी मिल जाएगा और नॉर्मली नेक्स्ट डे जो आपकी एप्लीकेशन है वो जापान काउंसलेट के अंदर पहुंचती है। पहले कुछ टाइम पहले जापान काउंसलेट से कॉल भी आया करता था इंटरव्यू के लिए, लेकिन अभी इस टाइम में अभी मैंने नहीं सुना कि कोई आपके पास में कॉल आता है इंटरव्यू या कोई डिस्कस के लिए। लेकिन इट्स ऑलवेज बेटर कि आपकी जो itinerary है, चाहे आप खुद से अप्लाई करें या आप अप्लाई करें किसी एजेंट के थ्रू या किसी दोस्त से अप्लाई कर रहे हैं, आपको सारी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। जैसे आपके ट्रैवलिंग डेट्स क्या हैं, आपके होटल्स कौन सी हैं, एक रफ आपको आइडिया होना चाहिए कि आपको कहाँ कहाँ कब कब जाना है, कैसे जाएंगे। तो ये देखो यार, आप कहीं भी जाएंगे, चाहे आप इंडिया के इंडिया में घूमने जा रहे हो, तो ये लोग हम लोग चीज़ सारी पहले मतलब इकट्ठी करते हैं, गैदर्स करते हैं ना सब चीज़ें। तो सेम वही है कि आप किसी भी कंट्री में जा रहे हो तो आपको एटलीस्ट बेसिक नॉलेज तो होना चाहिए। अगर वो पूछ भी ले तो आपको एक सेटिस्फैक्ट्री आप उसको आंसर दे सके। तो, तो जैसे ही आपने एप्लीकेशन सबमिट किया, आपको ट्रैकिंग आईडी आ जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस आप तीन चार दिन बाद जाके अपना उस पर वी एफ एस के साइट पे अपना स्टेटस चेक कर लीजिए। होपफुली पाँच से सात दिन में वो लोग आपकी एप्लीकेशन जो डिस्पैच कर देते हैं और within a second, within two और थ्री डेज आपके हाथ में आपका पासपोर्ट स्टिकर लग के आ चुका होगा। अब आपका वीज़ा लग गया, now you ready to go. कुछ और अगर प्रॉब्लम हो तो आप मुझे पिंग कर सकते हैं। मिलते हैं फिर।